सकता है कि आगे भी हो मैं शुक्त आमरा पसंदेवेश के साथ इन्हें नियूज दिले को दी जाए लेकिन कोट की तरफ से एक जून तक की ही राहत के जिवाल को दी गई है कई सीटी अभी भी ऐसी हैं जिन पर प्रचार प्रसार अर्विंद के जिवाल कर पाएंगे मौमद अफसर इस पर मेरे साथ जुड़े हुए हैं मौमद अफसर गुजरात की दो सीटों पर पार्टी ने लोगसभा का चुनाब लड़ा लेकिन गुजरात में चुनाब हो चुके हैं अब नजर रहेगी दिल्ली पर साथी साथ पंजाब की 13 सीटें इसके लावा हर्याना में भी क्या प्रचार प्रसार के लिए अर्विंद केजरिवाल जाएंगे और कितना महत्पप और कितनी बड़ी बात हो जाएगी आम आदमी पार्टी के लिए कि केजरिवाल अप्रचार प्रसार में हिस्सा ले पाएंगे इसका इम्पैक्ट क्या होगा अंजली जब केजरिवाल पहले भी जब मैदान में उतरते थे तो वो बहुत ही अटेकिंग मोड में रहते थे और केजरिवाल पचास दिनों तक जेल में रहे तो इस बीच में कोई भी उनका अल्टरनेट नहीं दिख रहा था पार्टी को और इसी लिए अर्विन केजरिवाल की पत्नी को सामने लाया गया और जब वो सामने आई तो लोगों को एक सपोर्ट तो मिल रहा था लोगों मतलब की पार्टी के कारेकरताओं को पार्टी के कारेकरताओं और जो नेता हैं उनको सपोर्ट मिल रहा था लेकिन अर्विन केजरिवाल की कमी जरूर खल रही थी लेकिन कल जब अर्विन केजरि भले ही इसमें कितनी सीटों में कनवर्ट हो जाएगा ये कहना अभी मुश्किल है लेकिन इतना जरूर है कि पार्टी के कारेकरता और नेता अब जोश में है और चुके आज पहले दिन ही क्योंकि सुबह से ही लगातार कारेकरम है पहले हनुमान मंदिर जाना है फिर मीडिया क उसके बाद पूर्वी दिल्ली में चैंडिडेट के साथ जाना है और फिर उसके बाद साउ दिल्ली में भी जाना है तो पूरा दिन पूरा शेडियूल वेस्त है और नो डाउट पंजाब भी जाएंगे तो पंजाब की 13 सीटे भी बहुत एहम है क्योंकि उन पर भी हो कि 13 के 13 सीटों पर काभी जो तो पंजाब में भी इनका लगातार दौरा रहेगा हर्याना में भी दौरा रहेगा क्योंकि हर्यान और पंजाब को लेकर कि अर्विन केजनिबाल पहले भी हमेशा बोलते रहे हैं तो आज का दिन तो नहुंदे श्यूल बता दिया है और सर इस पूरी खबर पर जानकारी के लिए